कभी ऐसा होता है कि घर पे कोई नहीं है या फिर मनाने के लिए कोई समान नहीं है कुछ नहीं तो क्या होगा दही तो हार एक का घर पे रहेगा आज उसी दही का एक रेसीपी आपसे में स्वेयर करूंगा जो हिमाचाल साइट का बहुत ही फिमास एक रेसीपी है रेडू जो आप राइस के साथ में खा सकते हैं और बहुत ही स्वादिश्ट होता है आप देख सकते हैं कि इतना शंदर है देखते हैं हूं में पानी आ जाता है तो चले दोस्त कैसा बनाया जाता है रेडू एक बड़ देख लेता हूँ मैंने यहाँ एक कप के परिमन दही लिया है इस दही को हम अच्छी तरह से विष्ख कर लेंगे पहला और दूसरा साइड में हमें एक गैस पे एक सॉस्पेंच चरा दिया है इसमें हम डालेंगे एक चमच के परिमन घी घी को हम अलका सा गरम कर लेंगे और इसमें हम एक हारी मिर्ची को थोरा सा फ्राई कर लेंगे इसी घी में अब हम गैस को अफ कर दिया और हरी मिर्ची को निकल लिया है हमने अब इस गरम घी में हम डलेंगे एक चम्मज अख्खा जीरा जीरा को हम थोरी देर भून लेंगे गैस को हम स्लो पे रखना होगा क्योंकि सोस्पेन आमारा पतला है इसलिए आमने गैस को स्लो पे रख बस जीरा को हम अच्छी तरह से भून लिया और गैस को हमने बंद कर दिया अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर जीरा पाउडर धनिया पाउडर और डालेंगे स्वादानोसर नमक अब अच्छी तरह से आमें मसाला को भून लेना होगा इस गरम घी के साथ में आपको ध्यान रखना होगा गैस को आपको बिल्कुल बंद कर लेना होगा ना तो मसाला कला बढ़ जाएगा जल जाएगा पूरा तो हमने गेस को बंद करके इस मसाला को भून लिया है गरम घी में हमने जो दही को उष्ख करके रखा था इस दही को हम सौस्पेन में डाल देंगे और दही को डालने से पहला आपको सौस्पेन ठांडा करके लेना होगा गरम सौस्पेन में अगर आपने दही डाल दिया तो दही बिल्कुल फटने लगेगा तो हमने सौस्पेन को ठांडा कर लिया था पहला, उसके बाद आप अच्छी तरह से मिला देंगे इस दही को सारे घी मसाले के साथ में और गैस को हम स्लो पे चलू कर दिया है बिल्कुल स्लो है गैस अब देख सकता है कितना शांधर दिख रहा है बहुती स्वाधिस्ट होता है दोस्त रेडू अब हम इसी बर्तन में थोरा सा पानी लेकि आम इस दही को धोके डाल दिया है थोरा सा पानी पानी ज्यादा नहीं डालना है आपको नो तो बिल्कुल पतला हो जाएगा आप इसका कॉंसिस्टेंसी देख सकता है बिल्कुल भी पतला नहीं करना है हमें हमने जो हरी मिर्ची को फ्राइ करके राकाता है इस मिर्ची को भी हमने डाल दिया है हमारा रेडू बनकी रेडी है आप देख सकता है कितना शांदर दिख रहा है और बहुत ही स्वाधिश्ट होता है खाने में आप एक बढ़ ट्राइ जोरूर करे राइस के साथ में रेडू का मज़ा आ जाता है रेडू का रेसीपे आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट में जोरूर बताइए और एक बढ़ ट्राइ भी जोरूर करे बहुत ही स्वाधिश्ट होता है रेडू का रेशिपी आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जोरूर करें दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए रेशिपी का वीडियो का आपको दोस्तों से जादा से जादा शेयर कीजिए और मुझे कॉमेंट में बताए आपको नेक्स कौनसा रे करने से बीकिसा तक थप्तक कुष्री ये